प्यारे बच्चों, आज हम लोग सीखेंगे मुद्रण संस्कृति और आधुनिक दुनिया। अध्ययन के दृष्टिकोण से हमने इस विषय को दो भागों में बांटा है, भाग एक और भाग दो। हम सबसे पहले भाग एक के महत्वपूर्ण विषय को देखते हैं। आज इस सेशन में हम लोग सीखेंगे चीन से मुद्रण की शुरुआत और मुद्रण क्रांति का होना। इसके बाद मुद्रण के कारण जो धार्मिक बहस हुए उसकी चर्चा करेंगे और वे कौन से लोग थे जिन्हें प्रिंट का भय था, इसके बारे में भी हम जानेंगे। साथ ही हम ये भी देखेंगे कि प्रिंट के कारण किस तरह यूरोप में एक अध्ययन उन्माद पैदा हुआ और अंत में हम यह देखने की कोशिश करेंगे कि फ्रांसीसी क्रांति में मुद्रण की क्या भूमिका थी। आगे बढ़ने से पहले आज इस सेशन के अधिगम परिणाम की चर्चा करते हैं। इस सेशन के अंत में शिक्षार्थी चीन और यूरोप में प्रिंट के विकास के वर्णन को कर पाएँगे, साथ ही प्रिंट क्रांति के प्रभाव का आकलन कर पाएँगे, चीन और यूरोप में प्रिंट के विकास की प्रक्रिया की तुलना कर पाएँगे, मुद्रण संस्कृति और विचारों के प्रसार की कड़ी को स्थापित कर पाएँगे और अंत में फ्रांसीसी क्रांति में प्रिंट की भूमिका का विश्लेषण कर पाएँगे। तो आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले देखते हैं कि मुद्रण का प्रारंभ कैसे हुआ। प्रिंट यानी मुद्रण की सबसे पहली तकनीक चीन से शुरू हुई। जापान और कोरिया में भी लगभग इसी समय मुद्रण की शुरुआत मानी जाती है। लगभग पाँच सौ चौरानवे ईस्वी में चीन में स्याही लगे हुए काठ के ब्लॉक से प्रिंट का काम किया जाता था, जिसे अंग्रेजी में वुड ब्लॉक प्रिंटिंग कहते थे, और यह जो छपाई थी यह हाथों से की जाती थी। अब हम यह देखने की कोशिश करें कि चीन में इतने बड़े स्तर पर जो वुड ब्लॉक प्रिंटिंग होती थी उसका उपयोग क्या होता था। तो उसका सबसे पहला उपयोग सिविल सेवा परीक्षा के लिए पाठ्य पुस्तकें बनाने में होता था और व्यापारी लोग जो व्यापार करते थे उसकी जानकारी एकत्र करते थे और उसका रिकॉर्ड भी इसमें रखते थे। साथ ही विद्वान और अधिकारियों की जो पत्नियां होती थीं उनके पास चूंकि काफ़ी समय होता था तो वो कई तरह की रचनाएं भी करती थीं जिनका प्रकाशन इस तरह प्रिंट में होता था। कई महिलाओं ने जो विभिन्न प्रकार की कविताएं लिखी और नाटक प्रकाशित किए वो भी प्रिंट में देखे गए। जापान से प्रिंट की शुरुआत को अगर हम समझें तो सबसे महत्वपूर्ण विषय ये है कि जापान में प्रिंट कैसे आया। तो चीन से आने वाले बौद्ध मिशनरी जापान में प्रिंट लेकर के आए और यह समय था सात सौ अड़सठ से सात सौ सत्तर ईस्वी के बीच का समय। और सबसे पहली पुस्तक जो जापान में प्रिंट की गई उसका नाम था डायमंड सूत्र।
साथ में और भी जो अन्य तरह की पुस्तकें छापी जाती थी जापान में, उसके मुख्य विषय होते थे महिलाओं पर लिखी जाने वाली किताबें, संगीत, वाद्य यंत्र, गणना, चाय समारोह, फूलों की व्यवस्था, उचित शिष्टाचार, खाना पकाना और विभिन्न प्रसिद्ध स्थानों के बारे में जानकारी। अब हम समझने की कोशिश करें कि जिस मुद्रण की शुरुआत चीन, जापान और कोरिया से हुई, वह यूरोप कैसे पहुंचा। एक महान खोजकर्ता हुआ करते थे जिनका नाम था मार्को पोलो। मार्को पोलो काफी समय तक चीन में रहे थे और वहां उन्होंने वुड ब्लॉक प्रिंटिंग सीखी थी। बारह सौ पचानवे ईस्वी में वह वापस चीन से इटली लौटे और इटली वालों को उन्होंने इस तरह का प्रिंट सिखाया और उसके बाद से ये पूरे यूरोप में फैलना शुरू हो गया। अब तक जो कुछ भी हम लोगों ने सीखा है उसके आधार पर एक गतिविधि करते हैं। कल्पना कीजिए कि आप मार्को पोलो हैं और चीन में रहते हैं। चीन से अपनी मां को एक पत्र लिखें जिसमें प्रिंट की दुनिया का वर्णन हो और आप यह भी बताएं कि आपने वहां क्या देखा, जैसे वुड ब्लॉक कैसे बनाए जाते थे, कागज पर उनसे छपाई कैसे की जाती थी और साथ ही यह भी बताएं कि मुद्रण से क्या लाभ हुए। अब हम ये समझने की कोशिश करें कि प्रिंट के आने के बाद ग्रंथों के त्वरित और सस्ते उत्पादन की आवश्यकता क्यों थी। इसके कई कारण थे। सबसे पहला कारण यह था कि हस्तलिखित पांडुलिपियां जो होती थीं वो काफी महंगी होती थीं। पांडुलिपि लिखने का काम एक श्रमसाध्य काम होता था और काफी समय लेने वाला भी होता था। साथ ही ये पांडुलिपियां काफी नाजुक होती थीं, जिन्हें संभालना काफी मुश्किल काम होता था। साथ ही एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने में भी काफी समस्या आती थी। तो धीरे-धीरे जब वुड ब्लॉक प्रिंटिंग यूरोप में आया तो उसके ऊपर मैकेनिकल प्रिंटिंग प्रेस बनने की परंपरा का शुरुआत हुआ और इसकी शुरुआत की जोहान गुटेनबर्ग ने, जो स्वयं स्ट्रासबर्ग जर्मनी के रहने वाले थे। 1430 के दशक में उन्होंने पहला मैकेनिकल प्रिंट विकसित किया। उनके पिता का एक जैतून का प्रेस था, क्योंकि वो स्वयं एक किसान थे और एक बिजनेसमैन भी थे। तो जैतून का जो प्रेस उनके पिताजी का उन्होंने देखा, उसी के मॉडल पर उन्होंने एक प्रिंटिंग प्रेस तैयार किया और वर्णमाला के अक्षरों के लिए धातु के सांचे भी तैयार किए गए। 1448 तक गुटेनबर्ग ने अपने मैकेनिकल प्रिंटिंग प्रेस को पूरी तरह से मुकम्मल कर लिया और उसके बाद जो पहली पुस्तक छापी गई वह थी बाइबल। लेकिन पता है दोस्तों, आपको यह जानकर काफी आश्चर्य होगा कि तीन वर्षों में बाइबल की सिर्फ 180 प्रतियां छप सकी। शुरू-शुरू में इस तरह की जो किताबें छपती थीं उनके रंगरूप और उनके साज सज्जा को अगर हम देखें तो वह हस्तलिखित पांडुलिपियों की तरह ही दिखती थीं।
अब हम मुद्रण क्रांति की बात करते हैं। 1450 से लेकर के और 1550 तक प्रिंटिंग प्रेस यूरोप के अधिकांश देशों में स्थापित की गई और इस कारण से पुस्तक उत्पादन में काफी उछाल देखने को मिला। इतना ज्यादा कि 20 मिलियन मुद्रित पुस्तकों ने यूरोपीय बाजार में एक बाढ़ सी ला दी और यहीं से मुद्रण क्रांति की शुरुआत हुई। 16वीं शताब्दी में लगभग 200 मिलियन प्रतियां पुस्तकों की छापी गई और इससे लोगों के जीवन में काफी बदलाव आया। यहां तक कि लोगों की लोकप्रिय धारणाओं को भी प्रभावित किया गया और अब लोगों की सोच बदलने लगी। चलिए, अब तक जो कुछ भी हमने सीखा उसके आधार पर एक गतिविधि करते हैं। कल्पना कीजिए कि आप नए सस्ते मुद्रित पुस्तकों की उपलब्धता के लिए एक बुक सेलर हैं। अपनी दुकान की खिड़की के लिए एक पोस्टर डिजाइन कीजिए कि किस तरह से आप अपनी बिक्री बढ़ाएंगे। अब मुद्रण क्रांति के लाभ को देखते हैं कि जब प्रिंट रिवॉल्यूशन हुआ तो मुद्रण क्रांति के कई लाभ देखने को मिले। जैसे अब एक नए पाठक वर्ग का उदय हुआ जो पहले सिर्फ श्रोता हुआ करता था। साथ ही प्रिंट के कारण पुस्तकों के उत्पादन के लागत में काफी कमी आई। इससे समय और श्रम दोनों की बचत हुई और अब बड़ी तादाद में पुस्तकों की प्रतियों का उत्पादन होना शुरू हो गया। अब इसका एक और फायदा हुआ, वो यह कि अब श्रोता से पाठक जनता का अस्तित्व देखने को मिला। क्यों? क्योंकि पहले पढ़ना सिर्फ उच्च वर्ग के लोगों तक ही सीमित हुआ करता था और आम लोग मौखिक संस्कृति की दुनिया में रहते थे। इसका अर्थ यह है कि चूंकि आम लोगों को पढ़ने की सुविधा उपलब्ध नहीं थी तो वह कहानियां, कविताएं सुनने में ही विश्वास करते थे और उनके शिक्षा का एकमात्र जरिया सुनना ही हुआ करता था और सारा ज्ञान मौखिक रूप से ही हस्तांतरित होता था एक जनरेशन से दूसरे जनरेशन में। जो पवित्र ग्रंथ होते थे उनको पढ़कर सुनाया जाता था, गाथाएं और लोक कथाएं सुनाई जाती थीं। लेकिन अब जब किताबें व्यापक रूप से लोगों को उपलब्ध हो गईं तो श्रोता और पाठक वर्ग एक दूसरे से घुल मिल गए। क्यों? क्योंकि कौन श्रोता और कौन पाठक अब फर्क करना बड़ा मुश्किल हो गया। इसका क्या कारण था, आइए समझते हैं। यूरोप में साक्षरता की दर काफी कम थी। प्रिंटर लोकप्रिय गाथा गीत और लोक कथाएं प्रकाशित करते थे। पुस्तकों को चित्रों के साथ चित्रित किया जाता था। इससे लोगों की रुचि इसमें बढ़ती थी।
और फिर सामूहिक ग्रामीण सभाओं में या फिर शहरी शराब घरों में इसे गाया जाता था और सुनाया भी जाता था। इस तरह से मौखिक संस्कृति मुद्रित संस्कृति में दाखिल हो गई और छपी हुई सामग्री मौखिक अंदाज में प्रसारित होना शुरू हो गई। अब हम बात करेंगे प्रिंट के कारण जो धार्मिक बहस शुरू हुए और किन लोगों को प्रिंट का भय हुआ। देखिए, धार्मिक बहस की अगर हम बात करते हैं तो प्रिंट के कारण धार्मिक बहस की शुरुआत इस कारण से हुई कि अब विचारों का व्यापक प्रचलन शुरू हो गया। क्यों? क्योंकि लोग पढ़ने लगे और अब वो आपस में बहस भी कर सकते थे और चर्चा भी कर सकते थे। लोगों को इस तरह से अलग-अलग तरीके से सोचने का समय मिला, अवसर मिला और लोग इसके लिए प्रिंट के कारण प्रेरित भी हुए। सवाल है कि क्या सभी लोग प्रिंट से खुश थे? जवाब है नहीं। कई लोग ऐसे थे जिन्हें प्रिंट का काफी डर होता था, जैसे सम्राट और चर्च। अब तक यूरोप के अंदर जो सम्राट होते थे, राजा होते थे, वो एब्सोल्यूट पावर, संपूर्ण शक्ति का इस्तेमाल करते थे और चूंकि आम जनता के पास शिक्षा की कमी थी, इसलिए उन्हें अपने अधिकारों का ज्ञान नहीं होता था। लेकिन प्रिंट के आने से जब जनता में शिक्षा बढ़ना शुरू हुई तो लोगों को अपने अधिकारों का भी ज्ञान हुआ, तो इससे सम्राट डर गया। अगर हम चर्च की बात करें तो चर्च इसलिए डरता था प्रिंट से कि उसको लगता था कि अध्ययन करने की वजह से, शिक्षा प्राप्त करने की वजह से लोग विद्रोही हो जाएंगे और अधार्मिक हो जाएंगे। यही वो समय था जब मार्टिन लूथर का उदय देखा गया और मार्टिन लूथर के उदय में भी प्रिंट की महत्वपूर्ण भूमिका थी। 1517 ईस्वी में मार्टिन लूथर, जो कि स्वयं एक धर्म सुधारक थे, उन्होंने 95 थीसिस लिखा और इसको लिखने के बाद इसे प्रिंट कराकर विटेनबर्ग के एक चर्च के सामने उन्होंने चिपका दिया। जब वहां प्रेयर के लिए लोग आए तो उन्होंने इसको पढ़ा और इससे काफी प्रभावित हुए। उनकी रचनाओं को बड़ी संख्या में पुनः प्रस्तुत किया गया और व्यापक रूप से पढ़ा गया। रोमन कैथोलिक चर्च की बहुत सारी ऐसी बुराइयां थीं, बहुत सारी ऐसी प्रथाएं थीं, बहुत सारी ऐसे अनुष्ठान थीं जिसकी मार्टिन लूथर ने आलोचना की थी, लेकिन साधारण जनता ने उसे पसंद किया था। अब अपने विचारों पर बहस करने के लिए उन्होंने चर्च को चुनौती भी दी।
चर्च के भीतर विभाजन का दौर शुरू हो गया और क्रिश्चियनिटी दो भागों में बंट गई, एक कैथोलिक और दूसरा प्रोटेस्टेंट, जिसकी शुरुआत मार्टिन लूथर ने की थी। इसके बाद मार्टिन लूथर ने न्यू टेस्टामेंट का एक अनुवाद किया और हफ्तों के अंदर इसकी 5000 प्रतियाँ बिक गईं और तीन महीने के अंदर दूसरा संस्करण प्रकाशित करना पड़ा। वह स्वयं प्रिंट से इतना प्रभावित था कि मार्टिन लूथर कहा करता था कि मुद्रण ईश्वर की दी हुई महानतम देन है, शायद सबसे बड़ा तोहफा। अब हम एक गतिविधि करेंगे। आप यहाँ एक छवि देख पा रहे हैं जिसमें आपको लोग आपस में बहस करते हुए देख रहे हैं। आप अपने दोस्तों के साथ ये चर्चा करें कि क्यों कुछ लोगों को यह डर था कि प्रिंट के विकास से असंतोषजनक विचारों का विकास हो सकता है। आगे बढ़ते हैं और अब हम यह समझने की कोशिश करें कि यूरोप में अध्ययन उन्माद लाने में प्रिंट ने किस तरह से मदद किया। यूरोप में लगभग इसी समय साक्षरता का दर 60 से 80 प्रतिशत हुआ करता था। ये उस समय के हिसाब से काफी अच्छा साक्षरता दर माना जाता है। अब कई लोकप्रिय साहित्य नए रूप में छपने लगे, जैसे पंचांग या अनुष्ठान कैलेंडर, और इसके साथ-साथ गाथा गीत, लोक कथाएँ, मनोरंजन, विज्ञान, दर्शन, यानी कि सभी विषयों के ऊपर मुद्रण की शुरुआत हुई। आप अपने पसंद और अपनी रुचि के अनुसार कुछ भी पढ़ सकते थे। इसके साथ-साथ बिक्री के लिए छोटे-छोटे पुस्तकों को लेकर पेडलर्स गांव-गांव में घूमते थे और सस्ती दरों पे लोगों को ये पुस्तकें उपलब्ध कराते थे। इसका दो उदाहरण हमारे पास मौजूद है। जैसे इंग्लैंड में पैनी चैपबुक छपता था, जिसको छोटे-छोटे पेडलर्स एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाकर के बेचते थे, जिन्हें चैपमैन कहा जाता था, और इन पुस्तकों को एक पैसे में बेचा जाता था। यदि हम फ्रांस की बात करें तो वहाँ बिब्लियोथिक ब्लू के नाम से कम कीमत वाली छोटी किताबें छापी जाती थीं। हालाँकि उनके पेपर का जो क्वालिटी होता था वो काफ़ी घटिया होता था और सस्ते नीले कवर में वो बंधी जाती थी, और यही कारण था कि ये सस्ती होती थी और गरीब लोग, गाँव के लोग भी इसे खरीद सकते थे और पढ़ सकते थे। इस समय जो समाचार पत्र छपते थे और जो पत्रिकाएँ छपती थी उनमें ताज़ा समाचारों के साथ-साथ मनोरंजन, युद्ध के बारे में जानकारी, व्यापार के बारे में जानकारी और देश में हो रहे विकास के बारे में भी जानकारी छापी जाती थी। इससे लोगों को काफ़ी फायदा होता था।
अब हम ये देखेंगे कि जैसा मैंने आपको पीछे बताया कि चर्च काफी डरा हुआ था, तो चर्च ने निषिद्ध पुस्तकों के सूचकांक बनाकर रखने शुरू किए। सवाल यह है कि चर्च ने ऐसा क्यों किया? तो इसका कारण यह था कि प्रिंट के कारण अल्पशिक्षित लोग भी पढ़ने लगे। अब उनका विश्वास कई विशिष्ट व्यक्तिगत व्याख्याओं से प्रेरित होने लगा। जैसे 16वीं सदी में इटली में एक मिलर हुआ करता था जिसका नाम था मेनोचियो। उसने बाइबल को पढ़ा और बाइबल के संदेश की उसने पुनर्व्याख्या की। उन्होंने ईश्वर और ब्रह्मांड का एक ऐसा दृश्य पेश किया जिसे रोमन कैथोलिक चर्च बहुत ही क्रोधित हुआ और वह मेनोचियो के जान के पीछे ही पड़ गया। चूंकि चर्च देख रहा था कि प्रिंट के कारण चर्च के प्रति लोगों की धारणाओं में परिवर्तन आ रहा था, इसलिए रोमन चर्च ने लोकप्रिय अध्ययन और आस्था के सवालों पर प्रश्न चिन्ह से परेशान होकर प्रकाशकों और बुक सेलरों पर नियंत्रण लगाना आरंभ किया। अंततः पंद्रह ईस्वी से उसने कई सारी पुस्तकों को निषिद्ध घोषित कर दिया जिसे लोग पढ़ नहीं सकते थे, और एक सूचकांक भी बनाया गया जिनमें ऐसे सभी पुस्तकों की सूची बनाई गई। साथ ही मेनोचियो को पकड़ लिया गया और अंततः उसे मार दिया गया। देखिए, जब हम प्रिंट की बात करते हैं तो आम जनता ही नहीं बल्कि बड़े पढ़े लिखे लोग, विद्वान लोग भी इससे प्रभावित हो रहे थे, जिसका एक बहुत बड़ा उदाहरण लुई सेबेस्टियन मर्सिये है, जो 18वीं शताब्दी में फ्रांस का एक बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यासकार हुआ करता था। मर्सिये कहते थे कि किताबें दुनिया को बदल सकती हैं। क्यों? क्योंकि किताबों के कारण शिक्षित वर्ग के लोग तर्क और बुद्धि से बात करेंगे और शासन का वही जरिया होगा। और इससे एक बड़ा फायदा यह होगा कि समाज में जो निरंकुशता और अत्याचार फैला हुआ है उसका अंत हो सकेगा। इस तरह मर्सिये ने अपने उपन्यासों में भी ऐसी ही चर्चाएं की। जैसे उनके उपन्यासों के नायकों को अगर देखें, नायिकाओं को देखें, उनके कैरेक्टर्स को देखें, तो आपको पता लगेगा कि शुरुआत में वो अनपढ़ होते थे, लेकिन बाद में पढ़कर, अध्ययन कर उनका पूरी तरह से रूपांतरण हो गया। और ज्ञानोदय को लाने में, साथ ही निरंकुशता और उसके आधार को नष्ट करने में छापाखाने की जो भूमिका थी उसके बारे में मर्सिये पूरी तरह आश्वस्त थे। इसलिए वे प्रायः कहा करते थे, हे निरंकुशवादी शासकों, अब तुम्हारे कांपने का वक्त आ गया है। आभासी लेखक अर्थात प्रिंट, आभासी लेखक की कलम के जोर के आगे तुम हिल उठोगे।
अंततः हम बात करेंगे कि फ्रांसीसी क्रांति में मुद्रण की क्या भूमिका रही। फ्रांसीसी क्रांति में मुद्रण ने अत्यंत महत्वपूर्ण भूमिका निभाई, क्योंकि छपाई के चलते जो कई तरह के फिलोसोफर्स चिंतक हुआ करते थे, उन्होंने पुरानी परंपराओं, अंधविश्वास और निरंकुशतावाद का विरोध किया और अपनी लेखनी से इन चीज़ों की आलोचना की। उन्होंने पुराने रीति रिवाजों की जगह विवेक के शासन पर बल दिया और यह मांग की कि हर चीज़ को तर्क और विवेक की कसौटी पर कसा जाए। यह सिर्फ इस वजह से ना मान लिया जाए क्योंकि चर्च ने ऐसा कहा है। Rousseau, Voltaire, John Locke, Montesquieu ये ऐसे चिंतक हुए जिन्होंने अपनी लेखनी से जनता को जगाने का काम किया। साथ ही उन्होंने चर्च की धार्मिक और राज्य की निरंकुश सत्ता पर प्रहार किया और परंपरा पर आधारित सामाजिक व्यवस्था को कमजोर करने का काम किया। साथ ही उन्होंने पाठकों को एक नए तरीके से सोचने के लिए प्रेरित किया, जहां पर वो आलोचना कर सकते थे, जहां पर वो पुराने रीति रिवाजों पर सवाल उठा सकते थे और तार्किक नजरिए से दुनिया को देख सकते थे। छपाई के साथ वाद विवाद और संवाद की एक नई संस्कृति पैदा हुई, जिससे सारे पुराने मूल्य, पुरानी संस्थाएं और पुराने कैदे कानून आम जनता के बहस में आ गए और अब उनके पुनर्मूल्यांकन का सिलसिला भी शुरू हो गया। 1780 के दशक तक राजशाही और उसकी नैतिकता का मजाक उड़ाने वाला साहित्य काफी लोकप्रिय हो चुका था। इस प्रक्रिया में सामाजिक व्यवस्था को लेकर तमाम सवाल खड़े किए गए, कार्टून और व्यंग्य चित्र छपने लगे और इसमें ये भाव उभरता था कि यदि जनता मुश्किल में है तो उसका एक कारण सिर्फ राजा है जो स्वयं ही भोग विलास में डूबा हुआ है। तो इस तरह से मुद्रण ने फ्रांसीसी क्रांति को लाने में अत्यंत ही महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। अब अंत में हम एक गतिविधि कर लेते हैं। कल्पना कीजिए कि आप फ्रांसीसी क्रांति से पहले फ्रांस में रहने वाले एक विचारक और दार्शनिक थे। आप लोकतंत्र का समर्थन करते हैं। अपने विचारों को कलमबद्ध कीजिए और ये बताइए कि आपको क्यों लगता है कि लोकतंत्र सरकार का सबसे अच्छा रूप है। तो बच्चों, इस सेशन में हमने सीखा कि किस तरह से चीन से प्रिंट की शुरुआत हुई और किस तरह फ्रांसीसी क्रांति के आने में इसने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। अगले भाग में हम सीखेंगे कि प्रिंट भारत कैसे आया और इसका भारत के लोगों पर क्या असर हुआ। धन्यवाद।